वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल को प्रेस कर दीजिए। नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका भोपतपुर स्टेशन से बहुत बहुत स्वागत है। भोपतपुर स्टेशन पीलीभीत शाहजहांपुर रेलखंड पर पड़ता है। जब आप पीलीभीत जंक्शन से चलेंगे शाहजहांपुर की दिशा में तो भोपतपुर स्टेशन पड़ता है। यहाँ से दो वीडियोस आए हैं आज। ये पहला वीडियो भेजा है मोहित भाई ने। आज जैसा आप सब जानते हैं 3 फरवरी 2022 है और आज CRS NE circle Latif Khan ji आ रहे हैं। रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के जो कार्य हुए हैं यहाँ पर उसका निरीक्षण करने पीलीभीत शाहजहांपुर रेलखंड में। और सुबह से ही आज मौसम किस प्रकार का था ये हम आपको दिखा रहे हैं। भोपतपुर स्टेशन देखिए, ये इसकी बिल्डिंग है, प्लेटफॉर्म नंबर 1 है, जिधर से हम आपको ये व्यू दिखा रहे हैं जो कार्य यहाँ पर कराए गए हैं। आज दोपहर के बाद शाहजहांपुर से चल करके उनकी विशेष रेलगाड़ी यहाँ पहुँचेगी। तकरीबन 3 बजे के आसपास आना चाहिए भोपतपुर स्टेशन पर, जिसके बाद यहाँ से फिर वो जाएँगे आगे पीलीभीत की दिशा में और वापसी में 4 बजे के बाद स्पीड ट्रायल आज किया जाएगा विद्युत लोको के साथ पीलीभीत जंक्शन से शाहजहांपुर तक। तो आप भी अगर चाहें तो स्पीड ट्रायल का या CRSinspection से जुड़ा हुआ अगर कोई वीडियो हमें भेजना चाहते हैं तो आप चौरासी एक सौ सत्तर बीस तीन सौ बीस स्क्रीन पर ये नंबर आया होगा शुरुआत में, आप वीडियो बनाकर करके हमें भेज सकते हैं। ये पैदल पुल के ऊपर देख सकते हैं सुरक्षा जाली लगी हुई है। आज सुबह से ही बूंदाबांदी और बारिश हो रही थी, मौसम बहुत ख़राब था पीलीभीत के आसपास, विशेष करके, अ, विशेषकर ये मौसम बहुत ख़राब था। शाहजहाँपुर में तो फिर भी कुछ हद तक मौसम गनीमत था, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं वेदर कितना ख़राब है। और आज ऐसे मौसम में होगा CRS निरीक्षण। भोपतपुर स्टेशन है ये, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो तैयारियाँ पूरी हैं CRS निरीक्षण को लेकर के, और दोपहर के बाद निगोही बीसलपुर चेक करते हुए यहाँ पर काफिला उनका जो विशेष ट्रेन है वो पहुँचेगी, CRS निरीक्षण ट्रेन भोपतपुर स्टेशन पर। तो हम आपको यहाँ से भी अपडेट देने की कोशिश करेंगे जब CRS साहब की विशेष ट्रेन यहाँ पर पहुँचेगी। तो हमारी कोशिश होगी हम भोपतपुर से भी आपको उनका निरीक्षण यहाँ पर दिखा पाएँ। ओ एच ई वैन आप देख सकते हैं किस प्रकार से जा रही है।
वीडियो का ये हिस्सा भोपतपुर से भेजा है अंकित भाई ने। तो सामने से आप देख सकते हैं जो आज स्पेशल ट्रेन एक तीन डब्बे की पीलीभीत से चल कर के शाहजहाँपुर की दिशा में गई है, उसका व्यू है ये। सामने से आप लाइट को देख रहे होंगे आता हुआ, लोगों की लाइट जल रही है तो आप समझ सकते हैं रोशनी कितनी ख़राब है, कितनी कम है। बिल्कुल धूप नहीं है, घने बादल आसमान में लगे हैं, छुटपुट बूंदाबांदी भी हो रही है। तो ये देखा आपने, छोटी सी विशेष गाड़ी जा रही है शाहजहाँपुर की दिशा में, जो एनईआर के प्लेटफॉर्म पर ली गई वहाँ पर।